चलिए बच्चों, अब हम जानते हैं कॉकरोच की एनाटॉमी। सबसे पहले हम बात करेंगे उसके Alimentary canal की। तो जो Alimentary canal होता है वो डिवाइडेड होता है थ्री रीजन्स में, फोरगट, मिडगट और हाइंडगट में। यहाँ पे आपके सामने कॉकरोच का Alimentary canal दिखाया है। ये फोरगट है, ये मिडगट है और ये हाइंडगट है। तो कॉकरोच का जो Alimentary canal होता है वो स्टार्ट होता है माउथ से और ये ओपन होता है एक शॉर्ट ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर में जिसे हम कहते हैं फैरिंग्स, जो कि फर्दर लीड करता है ईसोफेगस में, जो कि एक पैसेज होती है जस्ट अबव द फोरगट। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये फैरिंग्स दिखाया है और ये आपके सामने ईसोफेगस दिखाया हुआ है। अब ईसोफेगस जो है वो ओपन होती है एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में जिसे हम कहते हैं क्रॉप, और ये काम आता है फूड को स्टोर करने में। क्रॉप के बाद आता है गिजार्ड या फिर उसे हम प्रोवेंट्रिकुलस भी कहते हैं, और इसका फंक्शन होता है कि ये फूड को ग्राइंड करता है, यानी जितने भी फूड पार्टिकल्स होते हैं उसको ग्राइंड करने में ये हेल्प करता है। बच्चों बात करें गिजार्ड की, तो जो गिजार्ड की आउटर लेयर होती है वो थिक होती है और सर्कुलर मसल से बनी होती है और इनसाइड वो कवर्ड होती है क्यूटिकल से और फॉर्म करती है six highly chitinous plate structures जिन्हें हम कहते हैं टीथ, और यही जो है फूड की ग्राइंडिंग में हेल्प करते हैं। हिपैटिक और गैस्ट्रिक सीके जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे, जो बेसिकली रिंग बना होता है सिक्स से लेके एट ब्लाइंड ट्यूब्यूल्स का। और वहीं बात करें उनके फंक्शंस की तो वो फंक्शन करते हैं डाइजेशन का, क्योंकि वहीं पे जो है सारे डाइजेस्टिव जूसेस प्रेजेंट होते हैं। तो यानी गिजार्ड के अंदर फूड की ग्राइंडिंग होने के बाद में उसका डाइजेशन जो होता है वो हिपैटिक सीके में होता है। अब बात करते हैं मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स की, तो हंड्रेड से लेके वन फिफ्टी येलो कलर की ये थिन फिलामेंट्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं मिडगट और हाइंडगट के जंक्शन पे, जो कि अगेन एक रिंग फॉर्म करती है। और वहीं और वहीं अगर हम बात करें इसके फंक्शन की तो ये हेल्प करता है हीमोलिम्फ से एक्सक्रीटेड प्रोडक्ट्स को रिमूव करने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने ये मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स दिखाए हैं। ये हीमोलिम्फ है और इसी में से जितने भी एक्सक्रीटेड प्रोडक्ट्स हैं उसको वहाँ से रिमूव किया जाता है। बच्चों जो हाइंड गट होता है वो ब्रॉडर होता है दैन द मिड गट और वो डिफरेंशिएटेड रहता है इलियम, कोलोन और रेक्टम में। रेक्टम जो होता है फाइनली ओपन आउट होता है थ्रू दी एनस। ये आप देख सकते हैं ये लास्ट ओपनिंग होती है इस Alimentary canal की जिसे हम कहते हैं एनस।